Hello everyone, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं छत्तीसगढ़ बोर्ड कक्षा सातवीं मासिक आकलन 2023-24 कक्षा सातवीं विषय गणित का सॉल्यूशन इस वीडियो पर बताने वाला हूं। वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो let's start the video. Video को प्रारंभ करते हैं। वस्तुनिष्ठ प्रश्न, प्राकृतिक संख्या नहीं है, गिनने वाली संख्या को प्राकृतिक संख्या कहते हैं। सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या होता है एक, इसमें प्राकृतिक संख्या नहीं है। एक, दस, शून्य, नौ सौ निन्यानवे, उत्तर आ जाएगा इसका जीरो। जीरो होता है होल नंबर यानी कि पूर्ण संख्या। सबसे छोटी पूर्ण संख्या, सबसे छोटा होल नंबर क्या होता है? एक, दो, जीरो, तीन, उत्तर आएगा जीरो। पाँच प्लस ज़ीरो प्लस फोर कितना होगा? Five plus zero five plus four that means nine. Correct answer होगा इसका नाइन। उसके बाद है आपका अगला प्रश्न, अति लघु उत्तरीय प्रश्न, दो बटे पाँच का तुल्य परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। तो तुल्य परिमेय संख्या ज्ञात करने के लिए इसे अंश और हर में एक ही संख्या का गुणा करेंगे। सबसे पहले इसको दो से गुणा करेंगे, दो दूना हो जाएगा चार और पाँच दूनी हो जाएगा दस। और भी आप बना सकते तुल्य परिमेय संख्या, सेम संख्या से आपको गुणा करना है अंश और हर को, दो तिया छः, पाँच तिया पंद्रह, इस तरह से आपका उत्तर होगा। फिर आपका अगला प्रश्न है पांचवा, एक बटे छः को गुणा करना है दो बटे छः के साथ। यहाँ पर अंश का गुणा अंश के साथ करेंगे, हर का गुणा हर के साथ करेंगे, एन वन गुणा एन टू, डी वन गुणा डी टू। तो यहाँ से दो एकम दो, छः छक्के हो जाएगा छत्तीस, इसे कटा सकते हैं, दो एकम दो एकम एक शेषफल बचा यानी कि सोलह, दो अट्ठे सोलह, इसका उत्तर आ जाएगा आपका एक बटे अट्ठारह। इस तरह से आपको उत्तर करना है, एक बटे अट्ठारह आएगा इसका उत्तर पांचवे का। फिर आपका छठवां प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर छठवां प्रश्न है एक बटे छः भागित दो बटे पाँच, ये आपको प्रश्न में दिया गया है। इस प्रश्न को पहले गुणा में बदलेंगे, गुणा में क्या होगा आपकी दूसरी संख्या का व्युत्क्रम मतलब उल्टा कर लेंगे। तो यहाँ से पाँच बटे दो, यहाँ से पाँच एकम पाँच, छः दूनी हो जाएगा बारह, इसका उत्तर आ जाएगा पाँच बटे बारह, ये आपका आंसर रहेगा। फिर है आपका अगला प्रश्न यहाँ पर तीन बटे आठ तीन बटे आठ का योगफल ज्ञात करना है सात बटे आठ के साथ। हर यहाँ पर समान है, यानी कि इसका लघुत्तम भी क्या होगा, समान होगा। आठ और आठ का लघुत्तम आठ होगा। जब हर समान होता है तो अंश को जोड़ दिया जाता है, जोड़न जोड़ने का चिन्ह दिया रहेगा जोड़ देंगे, घटाने का चिन्ह दिया रहेगा तो घटा देंगे। तो अंश यहाँ पर जोड़ने में दिया गया तो इसको जोड़ देंगे। तीन में सात को जोड़े तो आया दस बटे आठ। इसे हम कैंसिल कर सकते हैं, दो चौक आठ और दो पंचे दस। इसका जो उत्तर आएगा वो पाँच बटे चार होगा। इस तरह से आपको उत्तर करना है सातवें का उत्तर। फिर है आपका आठवां प्रश्न। आठवां प्रश्न में आपको क्या दिया गया है, माइनस दो सौ चौंतीस और छः सौ सैंतालीस। तो यहाँ पर छः सौ सैंतालीस बड़ी संख्या में से हम छोटी संख्या को घटाएंगे दो सौ चौंतीस को। छः सौ सैंतालीस में दो सौ चौंतीस को घटाएंगे, सात में चार गया तीन, चार में तीन गया एक, छः में दो गया तो चार। धनात्मक संख्या यहाँ पर बड़ा है तो इसका उत्तर आएगा चार सौ तेरह। पहले हल करेंगे और हल करके यहाँ पर आपको लिखना है पहले का उत्तर। फिर है आपको छः सौ तिरपन, छः सौ तिरपन में से घटाना है दो सौ चौंतीस को, तो तीन में से चार नहीं घट सकता तो ये बन गया आपका तेरह, इसके पास बचा चार, तेरह में चार गया तो नौ, चार में तीन गया तो एक, छः में दो गया तो चार। तो यहाँ पर भी धनात्मक संख्या बड़ी है यानी कि चार सौ उन्नीस इसका उत्तर हो जाएगा। फिर है आपका दोनों संख्या ऋणात्मक होता है यानी कि दो चिन्ह समान होता है तो उसे जोड़ दिया जाता है। तो आठ आठ छः तीन तीन सात पाँच तीन जोड़ेंगे, इसमें से दो समान संख्या, यहाँ पर भी ऋण यहाँ पर भी ऋण, तो तीन और तीन क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर छः और यहाँ पर छः पाँच ग्यारह, हासिल गया एक, आठ और एक नौ, नौ और सात हो जाएगा सोलह, हासिल एक, आठ एक नौ तीन बारह। जब दो समान चिन्ह होता है और ऋण ऋण होगा तो उत्तर ऋण में ही आएगा। ये आपका उत्तर रहा। फिर आपका है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तो यहाँ पर देखते हैं, चौबीस को चौंतीस से गुणा करना है, चौबीस गुणा चौंतीस करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार चौक हो जाएगा सोलह, हासिल गया एक, चार दूनी आठ और एक नौ, तो यहाँ पर तीन चौक बारह, हासिल एक तीन और दूनी छः और एक सात, तो यहाँ से जोड़ देंगे तो यहाँ से छः नौ दो ग्यारह, सात और एक आठ। जब ऋणात्मक और ऋणात्मक संख्या को गुणा करते हैं तो धनात्मक आता है, तो इसका उत्तर आ गया आपका आठ सौ सोलह पहले का। फिर है बत्तीस को चौहत्तर से गुणा करना है, बत्तीस गुणा करना है चौहत्तर, चार दूनी हो जाएगा आठ, चार तिया हो जाएगा बारह, सात दूनी हो गया चौदह, हासिल गया एक, सात इक्कीस और एक हो जाएगा बाईस, यहाँ आठ आ जाएगा, चार और दो को जोड़ेंगे छः होगा, दो और एक तीन होगा, दो का दो होगा। धनात्मक और ऋणात्मक संख्या को गुणा करते हैं तो ऋणात्मक आता है। फिर है आपका प्रोजेक्ट कार्य दिया गया है, यहाँ पर दस पूर्ण व प्राकृतिक संख्या लिखना है, तो दस पूर्ण संख्या, दस पूर्ण संख्या, तो पूर्ण संख्या की जो शुरुआत होती है वो ज़ीरो से होता है। दस पूर्ण संख्या और दस प्राकृतिक संख्या लिखना है, ज़ीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात, फिर आठ, फिर नौ आएगा। फिर है दस प्राकृतिक संख्या, दस प्राकृतिक प्राकृत संख्या लिखना है। प्राकृत संख्या उसे कहते हैं जो गिनने योग्य होता है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, फिर आपका दस होगा। तो इस तरह से आपका प्रोजेक्ट कार्य और प्रश्नों के उत्तर बताए गए। तो वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।